तांत्रिकों पर बहुत सी महिलाएं बहुत ज़्यादा विश्वास करती हैं और इसी विश्वास के चलते उनके साथ हो जाता है बहुत ही बड़ा एक विश्वास में घात। वैसा ही आज की सच्ची घटना में होता है, एक महिला जो कि तांत्रिक पर विश्वास करती है, जिसकी वजह से उसकी जान चली जाती है। अगर घटना को आपको पूरा जानना है तो आपको वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने उत्तर प्रदेश के कानपुर की सच्ची घटना। यहाँ पर एक थाना लगता है बरवा थाना, जहाँ का एक इलाका है आजाद कुटिया इलाका, जहाँ की ये सच्ची घटना है। यहाँ पर एक परिवार, जिस परिवार का जो मुखिया होता है जिसका नाम होता है सुरेश, उसकी पत्नी जिसका नाम होता है रंजना, दोनों के एक परिवार है जिसमें दो बेटे हैं। उनके बड़े बेटे का नाम सुधीर है और छोटे बेटे का नाम सुनील है। सुनील की अभी शादी नहीं हुई है और बड़े बेटे की शादी हो चुकी है, जिसको एक पाँच साल की बेटी भी है। परिवार संपूर्ण है, बहुत ही खुशहाल तरीके से सभी ने अपना बिजनेस सेट कर रखा है। सुधीर जो है वो एक ठेकेदार है, ठेके लेता है और अपना काम करता है, अच्छे खासे पैसे कमाता है। इधर जो सुनील है उसके लिए उसके पिता ने एक रेस्टोरेंट खोल रखा है, जिसमें उसका पिता, उसकी माँ रंजना और वो अपनी पोती को लेकर एक दिन जाते हैं। लेकिन जब घर लौट कर आते हैं तो उनकी बहू जिसका नाम होता है मीना, जो कि किचन में एक रस्सी से लटकी हुई है और उसमें सांसें नहीं हैं। जैसे वो ये चीज़ देखते हैं तो वो चीखने चिल्लाने लगते हैं। आस पड़ोसी आते हैं, सभी बहुत हैरान हैं कि आखिरकार इसने ऐसा कैसे किया। पुलिस मौके पर आती है, पुलिस पोस्टमार्टम कराती है तो उससे साफ पता चलता है कि इसके शरीर पर ना तो कोई चोट है, इसने अपने आप को ही खत्म किया है। लेकिन यहाँ पर उसकी सास रंजना क्लियर मना कर देती है, कहती है कि मेरी बहू माइंड से बहुत स्ट्रांग थी, ये अपने आप को खत्म नहीं कर सकती। जैसे ही वो इस बात के लिए पुलिस को बोलती है, लेकिन पुलिस उसकी बात नहीं सुनती और केस को यहीं पर बंद कर देती है। लेकिन यहाँ पर रंजना अपने पति को लेकर बड़े आला अधिकारियों से मिलती है और अपनी बहू के लिए न्याय मांगती है। पुलिस को उसकी बात माननी पड़ती है और इस केस की फिर से जांच पड़ताल होने लगती है। यहाँ पे पुलिस उसकी बहू जो कि जिसने अपने आप को खत्म किया मीना, उसकी कॉल डिटेल निकलवाती है तो उससे पता चलता है कि एक नंबर है जो कि राजेश के नाम से है रजिस्टर, उस पे लगातार पिछले पंद्रह दिनों से बातें हो रही हैं और सिर्फ इसी से बातें हो रही हैं, उस नंबर से, और किसी से भी बातें नहीं हुई हैं। अब पुलिस यहाँ पर समझ जाती है कि कहीं ना कहीं दाल में जरूर कुछ काला है। पुलिस अब उस राजेश के पास पहुंचती है। तभी राजेश कहता है कि मैंने तो कोई नंबर नहीं निकलवाया, शायद ये किसी और डॉक्यूमेंट मतलब मेरे डॉक्यूमेंट से किसी ने फर्जी तरीके से निकलवाया है। पुलिस भी इसको बहुत जांच को बहुत गहराई से करती है और अब जिस फोन में वो सिम डली थी उस फोन का ईएमआई नंबर निकाला जाता है। उस ईएमआई नंबर से अब उस फोन को ट्रेसिंग पे रखा जाता है। जैसे उसमें नई सिम डलती है तो पुलिस अब पहुंच जाती है उस फोन के मालिक के पास। फोन का जो मालिक होता है।
जिसका नाम होता है मोहन वाजपेयी, उसका वो फोन होता है, उसी में वो सिम होती है जिससे लगातार बातें हो रही थी। तभी उससे पूछा जाता है तो वो कहता है कि मेरा तो ऐसा कोई भी किसी से बातें नहीं हुई, लेकिन जब पुलिस सख्ती से पूछती है तो वहां पर एक बड़ा खुलासा होता है। वहां पर पता चलता है कि जो सुधीर था वो एक शादी समारोह में गया हुआ था, वहां पर उसकी मुलाकात एक लड़की रूबी से हुई थी, जिससे वो लगातार बातें करता था और लगातार उसके कांटेक्ट में था। जो लगातार कांटेक्ट में था तो दोनों में प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो सुधीर है वो रूबी को क्लियर बता देता है कि मेरी एक पाँच साल की बेटी भी है और मेरी पत्नी भी है, मेरा संपूर्ण परिवार है। लेकिन रूबी फिर भी उसे छोड़ने के लिए तैयार नहीं होती है। कहीं ना कहीं सुधीर भी उसको बहुत चाहता है। तभी उसकी पत्नी को भी पता चल जाता है, यानी मीना को भी पता चल जाता है कि मेरे पति के कहीं बाहर किसी लड़की से अफेयर है। इस बात पर मीना अपने पति को समझाती है और कहती है कि हमारी बसी बसाई गृहस्थी को आप क्यों आग लगाने पर तुड़े हो। तभी जो सुधीर है उसका फोन गिर जाता है और वो फोन ऑन ही नहीं होता है। इस पर रूबी बार बार सुधीर से बात करने की कोशिश करती है। तब तक रूबी को भी पता चल चुका था कि इसकी पत्नी को पता है कि हम लोग रिलेशनशिप में हैं। जब लगातार फोन नहीं मिलता है तो अब उसको परेशानी होती है कि कहीं सुधीर के साथ कुछ गलत तो नहीं हुआ। तभी रूबी सीधी सुधीर के घर आती है। जब वो घर आती है तो सुधीर कोई भी घर पर नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ मीना घर पर अकेली होती है। पहले तो वो उसके आओ भगत करती है, लेकिन जैसे उसको पता चलता है कि वही लड़की है रूबी जिससे मेरे पति प्यार करते हैं, तो वो उसे वहां से डांट धमका कर निकाल देती है, जिस पर पूरी कॉलोनी वहां की इकट्ठा हो जाती है। सभी को पता चल जाता है कि ये इसके पति से प्यार करती है, इसका प्रेम प्रसंग चल रहा है। जिस जलील, जिस तरीके से उसको वहां पर जलील किया गया, इसको रूबी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाती है। तभी एक ऐड आती है तांत्रिक की, जिसमें लिखा होता है कि अगर प्रेम प्रसंग किसी का सही नहीं चल रहा है तो उस बाधा को हम मुक्त करा सकते हैं। उस नंबर पे रूबी कॉल करती है, जिस तांत्रिक का नाम था अकबर अली, और कॉल कर कर अपनी परेशानी बताती है। यहाँ पर वो तांत्रिक पूरी उसकी गारंटी लेता है और बदले में तीस हजार रुपये मांगता है और वो कहता है कि मैं यहाँ से ऐसे मंत्र पढ़ूंगा जिससे वो अपने आप को खत्म कर लेगी। इस पर रूबी को विश्वास हो जाता है और वो उसको तीस हजार रुपये दे देता है। तीस हजार रुपये लेने के बाद करीबन एक हफ्ता निकल जाता है, लेकिन यहाँ पर भी मीना को कुछ भी नहीं होता है। तभी रूबी फिर से तांत्रिक के पास जाती है और कहती है कि आपने तो बोला था वो अपने आप को खत्म कर लेगी, लेकिन वो तो हष्ट-पुष्ट है। तभी तांत्रिक कहता है मुझे एक हफ्ता और दो, वो अपने आप को जरूर खत्म करेगी। उसका समय अभी तक अच्छा चल रहा था, अब उसका समय बुरा चलने वाला है। वो विश्वास करती है और वो फिर से अपने घर चली जाती है, लेकिन यहाँ से तांत्रिक बाबा अपना झोला लेकर फरार हो जाता है। जब दस दिन बाद फिर से रूबी आती है तो वहां पर तांत्रिक नहीं मिलता है, लेकिन वहां पर उस तांत्रिक का चेला जिसका नाम होता है मनीष, वो मिलता है।
वो रूबी से बात करता है और कहता है कि गुरुजी पर तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, लेकिन इसको मैं कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर तुम्हें मुझे पचास हजार रुपए की रकम देनी होगी। रूबी इस कदर परेशान थी कि कब मीना रास्ते से हटे और कब मेरी और सुधीर की शादी हो, और एक मिनट में वो उसको पचास हजार रुपये ट्रांसफर कर देती है। अब वो पचास हजार रुपये लेकर एक व्यक्ति से बात करता है जिसका नाम होता है मोहन, और उससे कहता है कि उसको रास्ते से हटाया जाए। यहाँ पर मोहन जो कि बहुत कर्ज में डूबा हुआ था, उसके लिए बहुत कम रकम ही बहुत मायने रख रही थी। तभी प्लान के अकॉर्डिंग वो लोग प्लान करते हैं एक, और प्लान के अकॉर्डिंग जो मोहन है वो एक राजेश नाम के व्यक्ति के नंबर आधार कार्ड पर सिम निकलवाता है और अब उससे वो तांत्रिक बनकर उसके घर पर जाता है और जाते ही कहता है कि तुम्हारा वक्त बहुत खराब चल रहा है, तुम्हारा जो पति है वो एक महिला के चक्कर में आया हुआ है जिससे तुम्हारे घर पर बड़ी आफत आने वाली है। जैसे ही वो तांत्रिक इन शब्दों को बोलता है तो अब मीना को उस पर बहुत ज्यादा विश्वास हो जाता है और वो उसे अपने घर के अंदर बुला लेती है। वो बताता है कि तुम्हें एक काम करना है जिससे रूबी पर बड़ा जोर पड़ेगा और जैसे तुम चाहोगी रूबी इस संसार से चली जाएगी। वो बताता है कि तुम्हें अपनी किचन में अपने ही गले में रस्सी डालकर दो मिनट के लिए लटकना होगा, फिर मैं तुम्हें बचा लूंगा। और वो उसके कहने पर बिल्कुल वैसा ही करती है और फिर तांत्रिक उसको बचा लेता है। यही प्रक्रिया लगातार तीन दिनों तक चलती है और वो मीना जब कोई भी घर पर नहीं होता तभी उस तांत्रिक को बुलाती और वो तांत्रिक भी सिर्फ मीना से ही उस नंबर से बात कर रहा था और उसके घर पर आता है। आने के बाद तीन दिन तक लगातार ये प्रोसेस चलता है। वो उसको बताता है कि जितना जोर तुम पे पड़ेगा उतना ही रूबी पे भी पड़ेगा, जब मैं तुम्हें बचा लूंगा तो वो बच जाएगी। तभी कहता है कि आज लास्ट दिन है, आज के बाद रूबी इस दुनिया में नहीं रहेगी, तुम्हें फिर से वो प्रक्रिया करनी है। और मीना यहाँ पर वो चीज़ मान लेती है, लेकिन यहाँ पर जो मोहन था वो मनीष को और अपने पिता को साथ लेकर आया था। पिता को उसने दरवाजे पर रक्षा के लिए, यानी कि कोई आए ना इसके लिए छोड़ दिया था। मनीष को घर के ही कोने में छिपा दिया था। और अब मोहन अपनी तंत्र विद्या का मतलब ढोंग जो होता है उनका उसको शुरू करता है और उससे कहता है कि तुम किचन में स्टूल पे खड़ी होकर अपने आप को लटकाओ, मैं तुम्हें फिर से बचाता हूँ और आज रूबी इस संसार में नहीं रहेगी। इस चीज को सुनने के बाद वो उसी प्रक्रिया को दोहराती है, लेकिन जैसे ही उस पर जोर पड़ता है उस समय वो तांत्रिक नहीं आता है और वो उस पर लटके हुए ही अपनी जान दे देती है। उसके बाद वो लोग वहां से फरार हो जाते हैं और उसके बाद पूरा परिवार जब घर पर आता है तब इन बातों को पुलिस को पता चलता है। इस बात का जब खुलासा पुलिस के सामने होता है तो रूबी अपना जुर्म एक्सेप्ट करती है। साथ ही साथ तांत्रिक बाबा जो पहले भगाता भाग चुका था उसका तो अभी तक कोई पता नहीं चला है, लेकिन यहाँ पर मनीष और मोहन और उसके पिता को अरेस्ट कर लिया गया है। एक ऐसी सच्ची घटना हमारे सामने आई जिसमें कहते हैं कि हमारा जो देश है वो जो साधु संत होते हैं उनकी वाणी पर बहुत हम विश्वास करते हैं क्योंकि हम भारत देश के वासी हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसे कुछ पाखंडी बाबाओं की वजह से वो सारे विश्वास खत्म होते जा रहे हैं। कोई भी किसी पर विश्वास नहीं कर सकता ऐसी घटनाओं के चलते। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो शेयर करिएगा। मेरा इस कहानी को लाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य था कि आप लोग इनसे सतर्क रहें, किसी भी तांत्रिक बाबा को अपने घर के अंदर एंट्री ना करने दें। कोई भी आपकी मुसीबत का निवारण नहीं कर सकता, अपनी परेशानियों से आपको खुद ही लड़ना होगा, ऐसी चीजों से दूर रहें। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी सच्ची घटना के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।